हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों आज है पाँच जुलाई और यदि हम आज से लगभग एक साल पहले की बात करें तो पिछले साल 24 जुलाई को दरभंगा समस्तीपुर रेल लाइन को बंद कर दिया गया था। यहाँ पे दो बड़े कारण थे। सबसे पहले तो हाया घाट का जो पुल संख्या 16 है उस पर पानी भर गया था और साथ ही साथ समस्तीपुर मुक्तापुर रेलवे स्टेशन के बीच में बूढ़ी गंडक नदी पे पानी भर गया था, जिस कारण से ट्रेनों को रोका गया था। लेकिन दोस्तों इस साल ये दोनों पुल तो नहीं भरे हैं, उससे पहले ही जयनगर रेलवे स्टेशन पर संकट मंडरा गया है और वहां पे पानी भर चुका है, जिस कारण से रेलवे ने ट्रेनों में एक बड़ा बदलाव किया है। दोस्तों आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे कि जयनगर रेलवे स्टेशन की अभी क्या स्थिति है और साथ ही साथ कौन सी ट्रेन है, कहां से खुलेंगी, पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों इससे पहले वीडियो करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कुछ शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यदि हम जयनगर रेलवे स्टेशन की बात करें तो जयनगर रेलवे स्टेशन पे बाढ़ का पानी भर चुका है, जिस कारण से रेलवे ने कई सारी ट्रेनों को रीशेड्यूल किया है और साथ ही साथ कई सारी ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट किया गया है। दोस्तों यदि हम रीशेड्यूल ट्रेनों की बात करें तो आज खुलने वाली शहीद एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से नहीं खुलेगी, आठ बजकर पैंतालीस मिनट पे उसे खोला जाएगा, जो कि वह सात बज के बीस मिनट पे खुलती थी। इसके अलावा यहाँ पे एक और नोटिफिकेशन आपको अपनी स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी, इसमें बताया गया है कि आज जो ट्रेन सियालदा से जयनगर यानी कि गंगा सागर एक्सप्रेस जिसे जयनगर तक जाना था वो मधुबनी मधुबनी में ही शॉर्ट टर्मिनेट होगी और आज खुलने वाली गंगा सागर एक्सप्रेस मधुबनी रेलवे स्टेशन से ही सियालदाह के लिए खुलेगी। इसी तरीके से जयनगर मनिहारी जानकी एक्सप्रेस 120 मिनट लेट यानी करीब दो घंटा लेट जयनगर से कल सुबह में खुलेगी। इसके अलावा भी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आई है, लेकिन निश्चित तौर पे पवन एक्सप्रेस और स्वतंत्रता सेनानी जैसे भी ट्रेनें इससे प्रभावित होंगी। दोस्तों इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।